हेलो फ्रेंड्स आईए आज एक्सल के अंदर सीखें रेंकिंग करना हमारे पास एक्सल के अंदर रेंक एवेजी और रेंक एक्यों नाम से दो फंक्शन इवलेबल हैं यह कैसे काम करते हैं आईए हम समझते हैं अपनी स्टेट्मेंट की हैल्प से हमारे पास फर्स्ट कॉलम म में नीम और ठर्ड कोलम में कुछ त्रेंट्स के मार्क्स हैं मैं इनकी रैंकिंग निकालना चाहती हूं हम दोनों फॉंक्शन को एक एक यूज करकी यूज करना सीखेंगे बात में सीखेंगे कि इन कुनों में difference क्या है आईए पहले हम rank avg का यूज करना सीखें इस equal to rank avg syntax open है पूछते है नंबर हम first student के नंबर पर अप्लाई करेंगी जिसका cell address है c6, पूछते है reference किस reference में इसको rank करना है तो हम अपनी इस list को range को set कर लेंगी यह range है c6 से c25 कोमा आगी देखिए मारवास यह order है जो optional है यह जो order है optional है इसमें मारवास दो option है एक डिसेंडिंग और एक असेंडिंग descending rank हमें बताता है rank number as if reference were a list sorted in descending order अगर हम अपने data को descending order में set करना चाहते हैं तो zero select कीजी अगर हम ascending order में select करना चाहते हैं तो one select कीजी अगर हम इस range को fix रखना है इसको fix रखने के लिए आईए function f4 का use करके इसको freeze कर देते हैं एंटर करते हैं एंटर करते ही मेरे पास first candidate का rank calculate होकर आ गया drag कर देते हैं यह double click करते हैं तो सब students का rank calculate होकर आ गया आईए अब सीखें rank eq के बारे में rank eq use करते हैं डबल क्लिक करेंगे syntax open है number तो number हमारा c6, reference range select करेंगे और bracket close करेंगे आगे बढ़ने से पहले हम अपनी range को freeze करतेंगे f4 की अलब से enter करते हैं enter करने के बाद drag करतेंगे इसको आईए दोनों के बीच में difference क्या है हम समझें first function है rank avg, avg means average अगर हमारी list के अंदर कोई दो students ऐसे हैं या कोई दो number ऐसे हैं जो repeat हो रहे हैं तो यह average क्या करता है जैसे हमारा बस एक से example में 90 marks राजन के भी हैं और 90 marks सतनाम के भी हैं तो इनकी ranking देखे 2.5, 2.5 इनकी ranking actually बनती थी 2 और 3 इन्होंने क्या क्या दोनों की ranking को plus करके उसका average निकाल दिया तो rank अगर कुछ values duplicate हों, repeat हो रही हों तो यह उन ranks का average निकाल कर उनको alert कर देता है लेकिन rank EQ, EQ means equal यहाँ पर देखी इस case में यहाँ पर 90 है, यहाँ पर भी हमार बस नाम के 90 हैं लेकिन यह क्या करता है, उन दोनों को same rank provide करता है, जैसे एक case और देखती हैं यहाँ पर हमारे पास जगदीश के भी 70 हैं और कीरती के भी 70 हैं तो यह यहाँ पर दोनों को same rank 4 provide करवा रहा है तो 4 के बाद, तो 4 और 5 यूज होगे तो अगला rank के 6 provide करता है, तो इस तरह हमारा rank AVG और rank EQ function Excel के अंदर काम करती हैं तो friends, आज हमने सीखा rank AVG और rank EQ Friends, इस video की description में इस file का link available है, आप download कर सकते हैं और इसकी practice कर सकते हैं Thank you, thank you my friends